साथियों, जय किसान, मैं रवि आजाद। साथियों, संयुक्त किसान मोर्चा ने बड़ा निर्णय लेते हुए मिशन उत्तरप्रदेश और उत्तराखंड शुरू करने के लिए आगामी 5 सितंबर को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर के जीआईसी ग्राउंड में किसान महापंचायत बुलाई है। किसान महापंचायत का आयोजन किया जा रहा। और साथियों, दो उद्देश्य हैं महापंचायत के। पहला उद्देश्य है उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में आंदोलन को तेज करना और दूसरा, आने वाले समय में जो विधानसभा के चुनाव हैं उनमें भाजपा का इलाज करना। ट्रायल हुआ था पश्चिम बंगाल के अंदर, अब नंबर है 2022 में उत्तर प्रदेश का। और अगर तीन काले कानूनों की वापसी नहीं हुई, एमएसपी का कानून नहीं मिला, तो फिर 2024 में केंद्र में बैठी मोदी सरकार का इलाज किया जाएगा। साथियों, ये 5 सितंबर की जो महापंचायत है ये ऐतिहासिक होने वाली है। आज तक की महापंचायतों के सारे रिकॉर्ड टूटेंगे और लगभग 20 से 22 राज्यों के किसान, माताएं, बहनें, खापों से लेकर के युवाओं से लेकर के लाखों की संख्या में लोग जुटेंगे और केंद्र में बैठी मोदी सरकार को, भाजपा को यह सीधी चेतावनी दी जाएगी, या तो जाग जाइए, अन्यथा लड़ाई आर पार की ओर सीधी लड़ी जाएगी। मेरी अपील है पूरे देश से, हमारी सभी खापों से, सभी संगठनों से, सभी किसान भाइयों से और सभी युवा साथियों से कि वो अपने अपने एरिया में, अपने अपने जिलों में, अपने अपने राज्यों में वो महापंचायत की जोरदार तैयारियां करें। अब हमारा एक ही लक्ष्य है, 5 सितंबर की मुजफ्फरनगर की महापंचायत को इतना ऐतिहासिक बनाना है कि मोदी सरकार के पैर चौड़े हों और मोदी सरकार घुटनों पे आ जाए। 5 सितंबर को मिशन उत्तरप्रदेश की विधिवत शुरुआत होगी और उत्तर प्रदेश के कोने-कोने में आंदोलन जाएगा और इसी तरह से उत्तराखंड में आंदोलन चलेगा और उत्तराखंड मिशन चलेगा। साथियों, ये एक बड़ा कदम संयुक्त किसान मोर्चा का है। आंदोलन को लेकर के आज से, अभी से पूरी ताकत मुजफ्फरनगर की महापंचायत के लिए लगाएं। निश्चित तौर पर यह महापंचायत आंदोलन को ताकत देगी और भाजपा, भाजपा जो देश बेचना चाहती है, जो किसान बेचना चाहती है, उसका इलाज करने के लिए मुजफ्फरनगर की महापंचायत एक मील का पत्थर साबित होगी। तैयारी करें जोरदार, इसको ऐतिहासिक बनाएं और मिशन उत्तरप्रदेश।